नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल एवरीडे इंस्पिरेशन में दोस्तों आज का वीशे हमारा ज़रा हटके है आज हम बात करेंगे मच्छर पर अब आप बोलोगे कि मच्छर कितना घातक है ये हम जानते है इससे क्या क्या बीमारी होती है ये भी हम जानते है हाँ आप सब कुछ जानते है लेकिन आज हम आपको इसके बारे में कुछ अलग जानकारी देंगे दोस्तो किसी भी अन्य जिव जनतु के मुकाबले सब से ज़ादा मौते इसी कितक से होती है इस धर्ती के सभी मच्छरों को मार कर मैदान में इखटा किया जाए तो पाच कीमी उचा धेर लग सकता है दुनिया में मच्छरों की साड़े तीन हजार से भी अधिक प्रजा दि नर और मादा मच्छर पल और पोधों का रस्पीकर ही अपनी उपजीविका करते है लेकिन मादा को अंडों को विकसित करने के लिए रक्त में जो प्रोटीन होता है उसकी जरुरत पढ़ती है रक्त से भर जाने के बाद कुछ दिनों तक यह मादा आराम करती है मादा के चार चरन होते हैं अंडे लावा प्यूपा और वयस्क मच्छर मच्छरों का जीवण काल दो महीने से भी कम होता है नर मच्छर का जीवन काल 20 दिन या उससे भी कम होता है स्ट रोख की नजर कमजोर होती है इसलिए बहुक गहरे रंग वाले कपड़े पहने व्यक्ति को ही आसानी से देख पाते हैं मच्छरों के दाथ नहीं होते तो सुन से बहुत रक्त शोषते हैं दोस्तों मच्छर अपने वजन के तीन गुना रक्त पी सकता है इसे आलावा पसीने की गण मच्छरों को अकर्शित करती है इसलिए जिस व्यक्ति को अधिक पसीना आता है उसे भी मच्छर अधिक काटते है तो मच्छर इंसान की गंद भी पहचान जाते हैं यदि आप किसी मच्छर को मारने की कोशिश करते हैं तो वह मच्छर 24 घंटे तक आपके आसपास नहीं घूमता दोस्तो मच्छर डेंगू, मलेरिया, चिकुनगुनिया जैसे खतरनाक बीमारी को फैलाते हैं वच्छने के लिए कीतक नाशक आशदी का इस्तमाल करे और दूशिद भोजन या पाणी ना ले धी ना ये मच्छरों के बारे में कुछ अलग जान करी तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए जाद से जाद से शेर कीजिए और मेरी चानल को सुस्क्राइब कीजिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी अच्छे से टॉपिक के साथ तब तक के लिए दीजिए इजाज़त धन्यवाद